पंजाब में जो चुनावी महौल चल रहा है काफी पार्टिया अलाइंस कर रही है साथ में चुनाव प्रचार में अलग-अलग तरीके से जुड़ी हुई हैं काफी प्रेस कॉंफरेंस करवाय जा रहे हैं तो इसी सिलसिले में इसी मुद्दे को लेकर आज हम बात करने जा र से डॉक्टर कुलवान सिंग्गिल बहुत-बहुत स्वागत है आपका ससी कर में जो यह अलाइंस हुई है पंजाब लोग कॉंग्रिस की और बीजेपी की इसके बारे में क्या सोच रखते हैं आप बहुत वदिया स्वाल किता है यह अलाइंस जो है बहुत वदिया अलाइं लीडरा ने उना दी सोच ने सेंटर तो हर एक मदद लेन लई फनेंशली मदद लेन लई ते पंजाब न दे पदन उच्चा चकन लई ए अलाइंस होया है ते बहुत वदिया अलाइंस है ते इस अलाइंस तो बाद जेडे कैंडिडेट जो साथे पंजाब बिच अतारे अगां वदू ख्यालान दे अमानदार लाए गया है ते असी उना नूँ वद तो वद अपनी यां बोट्ना पाके इना नू जताओ ते जिमें अपने अलाखे दी खुशाली लई पहल दे दार ते ए जो अपने कैंडिडेट खड़े हैं गठ जोड़ते ते ए थोड़े अल पंजाब दो उच्छे पद्दर तेल जान वाले कैंडिडेट खड़े करें थे साधी सरकार सानू जताओ तांके साधी जड़ी है सरकार आके लोक पलाई दे कमानू तेजी नाल शुरू करिये तेजी नाल जो है इधा तांच्छा जो पंजाब दा खराब हो चुक्या है उस इसले ही साधे लोक कानू जड़ा है 15 बने पाटी जताओ बाकी आपको जो पंजाब लोक कॉंग्रेस द्वारा उपाधी दी गई है मेंबर ऑफ स्टेट अडवाईजरी कमिटी आपको चूज किया गया है इसके बारे में क्या राय रखते हैं आप इसमें यह राय रखता पंजाब दे अंदर ले आना चंद है ते तांके जड़ा है पंजाब जड़ा है खुशाल हो सके जीवन बद्दर इना दा लोक का दा उपर चके जाए इस अलाइंस से दोनों की जो अलाइंस विये पार्टी की इस से पंजाब के लोगों को किस तरीके का बेनिफिट मिलने देश को किस तरीके का बेनिफिट मिलने वाला है यह जो अलाइंस है इस तो पंजाब दे लुका नो एक तां जो प्रावलम जो सेंटर तो एड़ लंदे सी हैं कोई फैनेशली हेल्प लंदे हैं ओसा नो बड़ी असानी ना मिलेगी ते असी अपने जो कर्जे हैं कर्जा भ वो जड़ा हैगा वो खतम होए ते जो पंजाब है अपने खुशाली वालनो बड़े ते तरक्की करें अपने तो यह थे हमारे साथ दॉक्टर कुलवान सिंगिल जिनका यह कहना है कि इस अलाइन से पंजाब के लोगों को काफी जादा फायदा होने वाला है और आगे और भी जादा तरक्की करने वाले हैं पंजाब के लोगों के लिए देश के लिए तो ऐसे ही और खबरों के लिए जुड़े रही है हमारे साथ और देखते रही है एंटी 24 न्यूज